हलो फ्रेंट रादे क्रिशना कैसे हैं आप सब भी आयोप्स आप सब बहुत ही ज्यादा अच्छे होंगे तो आज है चौदे अगस्त और आज मंडे है तो मेरा फास्ट भी है तो मेरे सुबह के ना काम हो गए है जाड़ों पहुंचा और नाना दोना बस अभी मैं पूजा कर रही हूं और उसके बाद देखते हैं क्या करना है तो अभी मैं आ गई हूं किचिन में और यहां पर मैंने दूद को वाइल होने पापा के पास में लेटी हुई है तो बस चाय पीके फिर फटा-फट से गुन्न को रैटी कराके और स्कूल चोड़के आना है और खाने में तो आज मुझे कुछ नहीं बनाना क्योंकि मेरा फास्ट है तो अस्वेंट बोले थे कि जो तुम अपने लिए बनाओ वही मेरे ल आँगे वह खा लएंगे अगे चाय वाए पीके फिल्म में गुन्न को छोड़ने जा रही हूं उसको इसकूल अभी साड़े-दस का टाइम हो रहा है चाड़े-दस पर छोड़के आती हूं और साड़े-बारे बज़े मैं उसको लेकर के आ जाती हूं तो अभी साड़े-ब अपड़े चेंज किये फिर मैं लग गई किचिन में तो यहां पर मैंने कोकर में आलू वाइल होने के लिए रख दिये हैं और कडाई में बढ़ा रही हूं गुलने के लिए सेरलेक्स तो उसको मैं सेरलेक्स खिला के बेजूंगी आज कोची और हम लोगों के लिए मैं झालू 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 को बिए स्थिते लोगों के यहां लोगों के लिए सकते आलू जहां। कुछ को पाए जोलू कर दो चली गई है अभी अपने पापा की साथ मैं सेंटर और मैं करूंगी घर का सारा काम पूरा गर ऐसी फैला हुआ हुआ है उसने आती मतलब सुबह समयटा था पूरा और स्कूल से आती फूरा फैला दिया है मतलब जो उसको सवा डेड़ घंटा मिलता है उसमें उसको ऐसा लगता है कि मैं क्या-क्या काम कर जाओं यहां पर पूरा फैला जाती है वह तो फटाबट से मैं जल्दी से समयट लोंगी कपड़ों कोई भी तय लगानी है मुझे तो इसको भी मैं उतार के रख लेती हूं उस पतानी क्या-क्या बोलती रहती है बहुत सोर मचाती है वीडियो में तो मेरा सारा काम हो गया है और उसके बाद फिर मैंने वीडियो भी एडिट कर लिए अभी मुझे गुन्नों के पास जाना है साड़े चार पर पहुने पांच पास की छुट्टी हो जाएगी तो फटा- मामा कॉम का नेर्चरल ग्रीन टी फेस टॉनर तो अच्छा लग रहा है मुझे और उसके बाद फिर मैं लगा रही हूं यह पांच की सुपर लाइट जैल इसको तो मैं पिछले दो साल से यूज़ कर रहे हूं काफी अच्छी है फेस पर थोड़े थोड़े दाग पड़ ज यूज़ कर रही हूं और मामा अर्थ का ही मैं काजल यूज़ करती हूं तो यह मुझे इतना अच्छा नहीं लगा काजल मुझे लैक में वाला ज्यादा अच्छा लगता है मामा अर्थ वाला इतना अच्छा नहीं लगा फिर मैंने ले लिया था और काफी महांगा भी आया तो मैं आप अपने कूलिंग पेपर लेकर के बैट गई हूं और मैंसे ढोड़ रही हूं मुझे ग्रीन वाइट और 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 अरेंज कूलिंग पेपर मिल जाएं तो कूलिंग पेपर तो बहुत सारे थे लेकिन जो कलर मुझे चाहिए था वह नहीं था थी म में और नहीं था और जो फाइब अमें थे उसमें वाइट था गरीन था लेकिन और अरँज नहीं थे तो फिर मैंने क्या किया कि मैं 3mm लेती हूं और जो 5mm का ग्रीन है न उसमेंसे मैं कट कर लोंगी तो मेरा काम हो जाएगा तो धिए इस बनाने के लिए मैं ने ले लिए इसे खाली बोटर और इसकी ढखन पर एसे कुलिंग पेपर लेकर एसे राउंण कर था फिंदा चांग से पर वेंत आंब कर जाना है और को इस तरह M legal बनानी है दो वाइट बनानी है दो ग्रीन बनानी है तो यह देखे इस तरह कि मैं बनाकर तयार करूंगी सेट कर दाएंगे हाथ से पहले इसको तो यह न मेरे साधी से पहले की रखे हैं तब मैं क्राफ्टिंग करती थी तो तभी का सामान पड़ा हुआ है अभी तो इतना टाइम नहीं मिल पाता है तो देखें ग्रीन मेरे पास मैं नहीं था तो फिर मैं ग्रीन को न उसके उपर वाइट कुलिंग पेपर को रखें और ग खेंगे और उपर से फिर मैं इसके फ़र फैविकॉल लगा दूँगी ताकि जो सेफ है वह ऐसी ही रहे और इनको सुखने के लिए सब्सक्राइब जल्दी से फिर मैंने ना इनको फैबिकॉल लगा के दूप में सुका लिया था ताकि मैं इनको गुन्नू के आने से पहले बना के रख जाओं और देखे बाइट वाली को इस तरह से कट करना और इसमें एक ग्रीन डालनी है और एक ओरेंज डालनी और फैबिकॉल के हेल्प से इसको एसे जॉइंट को फिर से लगा देना है तो यह थोड़ा ताइम लेता है ऐसे पकड़ के रखना पड़ता है नहीं तो यह ऐसे खुल जाता है तो बाकि एरिंग्स बनाने में कोई टैम निलगा बस मुझे यूइस को जोइंट करने में टाइम लगा था और अभी मैंन दूँगी यह भी मेरे पास मैं रखी थी यह न यह गोल्डन में थी अगर वाइट में होती तो और ज्यादा अच्छा लगता तो फिर मैं सुचा आज जो है उसी से बना लेते हैं क्योंकि यहाँ पर मिलता ही नहीं है सामान मैंने काफी ट्राई किया लेकिन यहाँ मुझे मिल आई नहीं और मत्रा जब मैं गई थी ना तो भूल गई थी चोटे-चोटे सामन में भूल जाते हूं वहां से लेना सोचा तो था लेके जाओंगी और ये मेरे सुंदर से एरिंग बनके तैयार है कल के लिए तो बस अभी टाइम भी हो गया तो फटा-फट से मैं निकल लेती ह हूं गुनून के पास पॉर्णे पांच पर उसकी चुटी हो जाएगा अभी साड़े-चार से उपर का टाइम हो गया है जल्दी यल्दी चाहती हूं गुन-गुन को घर लागे फिर मैंने उसको दूद बूद दिया एक गंटा मिलता है उसको फिर छे बज़े हम पार का जाते हैं तो अभी हमारा जाने का टाइम हो गया है और फिर हम पहुच गए हैं घर तो बस घर आके गुनू के हाथ मुद दुलाओंगी और मैं नहां के दीपक जलाओंगी उसको हाथ मुद दुला के कुछ खाने के लिए दे दूँगी ताकि बूल लगी रहे और दीके आती उसने ल आलू पनीर की सब्जी पहले ना मम्मी बनाती थी इस तरह से और मैंने भी कई बार बनाई है बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती थी आप एक बार बनाओगे न तो आपके लिए नहीं बचेगे आप घर वाले न सारी खा जाएंगे तो इसके लिए मैंने आलू और पनीर को चोटे-चोटे पीस में कट किया एक टमाटर और एक खरी मिर्ची ले लिए कड़ाई रख दिया उसमें ओयल डाल दिया है एक कड़ाई और रखे इसमें कि हम आलू और पनीर को फ्राई करेंगे थोड़ा सा ओयल डाल लिया है थाकि पनीर जोगो नीचे लगे नहीं और बनाती थी आलू और पनीर की बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगती थी तो आज फिल मेरा मन क्यूंख आज ना को अच्छा सा बनाते हैं तो फिल मैं सोचा यार घृत सबचि सिंपल भी है और बहुत टाइम से खाई भी नहीं है तो इसी को बनाते है और आपके साथ मैं भी र अच्छे से लें पहले थोड़ा सा पानी डाले तब ही वह से कहेंगे और यह गैस पर चुप कड़ाई रखी तो अईल भी गरम हो गया तो मैंने इसमें तोड़े से सावत मसाले डाले और टमाटर और हडी मिर्ची को डाला मैंने इसमें बस टमाटर को सौक्ट होने तक पकाया इसके बाद फिर चाहेंगे थोड़े से मसाले जैसे की नमाक, हलदी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर बस सभी को डालके अच्छे से मिक्स कर दाएंगे और उसके बाद जो उनने पनीर और अलू को फ्राइब करके रखा है ना उनको डाल दाएंगे और डाल लिया है और ये सब्जी बन रही है तो फटा-पट से फिर मैं लगा लिपती हूं आटा और जो भी छोटे-मोटे काम है बड़तन वगरा साफ करना वो उन सब को मैं कर लूँगी और ये हमारी सब्जी ओल्मोस्ट तयार होने ही बाली है तो हम इसमें डाल देते हैं आदा बढ़ाएं बना लेते हैं मुझे लगता है आज तो मेरा वीडियो ना बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया तो आप लोग बीदो की हो गए देखते देखते तो चले फिर वीडियो का यहीं पर एंड करते हैं एक वीडियो फसंद आयो तो वीडियो कर दीजिए गा और चैनल